कि अब कर दो कि अब कर दो कर दो कि अब डाप डाक्टर जैकाल की शैतानी दाकतों के सामने को यह ने डिक बाता के अब psychology अब टो कि अब्रक दो कि अब मत जोगberg वरफ ने रांक याऊचा हुआख ऑड़ छाह ऊई को अब्रेश्ट। नाइन की सियाद है जब हम मोबाइल और कम्प्यूटर से ज़्यादा कीवी पर ध्यान देते थे कितनी सारी चीज़े देखनी थी हमको और कितना कम टाइम था लेकिन किसी भी 90's के इंडियन बच्चे से अगर आप पूछेंगे कि उनका फेवरी टीवी सीरीज कौन सा है दस में से नौ बार आपको एक ही जवाब मिलेगा शक्तिमान लेकिन जितना प्याड हम शक्तिमान से करते है आज की वीडियो हमने मुकेश खंड़ना के सीरियल के तारीफ में नहीं बनाई है आज के वीडियो में हम ये जिसकस करेंगे कि कैसे दिल चुराने के साथ साथ शक्तिमान ने मार्वेल डीसी और स्टार वर्स के भी कही सीन चुराए है एकदम शुरूर से शुरू करते हैं उड़ने की शमता, हाती जैसी ताकत, चीते की फुर्ती, सम्होन शक्ती, अंतरिक्षियात्रा और ऐसे ही एक से बढ़कर एक अद्भुत शक्तिमान की शमताओ से ही यही पता चलता है कि शो के निर्माता के दिमाग में सूपरमैन ही था जब ये लोग शक्तिमान का कैरेक्टर डेवलफ कर रहे थे और दोनों ही जब सूपर हीरो का वेश बदलते थे, दोनों ही रिपोर्टर का काम करते थे इन दोनों के गल्फरेंज भी रिपोर्टर ही थी, दोनों की कमजोरी भी एक तरह की पत्थत थी क्रिप्टोनाइट सूपरमैन के लिए और शक्तिमान के लिए पापपुंच इन दोनों का रिष्टा इतना गहरा था कि शक्तिमान के सूरिया अंशी जहां रहते थे वो जगह सूपरमैन के फोर्ट्रेस ऑफ सॉलिशूट से काफी मिलती जुलती थी और यहाँ पर एक बहातु नीज रिपोर्टर भी है जो हीरो की गल्फरेंड भी है कुछ याद आया? मैं लुइस लेन या आईरिस वेस्ट की बात नहीं कर रहा हूँ गीता विश्वास थी शक्तिमान की प्रेमी का और हर एक भारतिय नारी के लिए अनुप्रेंडना लेकिन कभी-कभी मुसीबत में फसी हुई लरकी का किदार भी निभाना पड़ता था गीता विश्वास को ताकि उसे शक्तिमान बचा सके और तो और शक्तिमान का विलन भी डार्क साइड और डार्क सीडिया से प्रेरित था किल्विष्ट का लाइन का लिटरल मतलब था दार्क साइड और अन्धेरों के गुलाम बनाने से उसका मतलब था डीसी के एंटिलाइफ इक्वेशन के साथ आप मेंसे कुछ लोगों को लग सकता है कि डॉक्टर जेकॉल डीसी के हीउगो स्ट्रेंज की कॉपी है मैं भी आप लोगों से एग्री करता हूँ लेकिन मेरे हिसाब से डॉक्टर जेकॉल लेक्स लूथर के उपर आधरेत है अब आप पूछेंगे क्यों क्योंकि लूथर की तरह ओ भी टेक्निलोजी का दुरुप्योग करता था शक्तिमान को हानी पहुचाने के लिए नकल से याद आया जेकल ने शक्तिमान का हूबा हूँ क्लोन भी बना दिया था जो लूथर कभी नहीं कर सका क्रिस्टोफर रीफ्स के सूपरमेन फोर में जो न्यूप्लियर मैन था उसका एक सस्ता वाला कौपी शक्तिमान में भी था जो सूरियन जी मुंबाई में रहते थे वो एक्समैन के कौपी थे अभी मन्यों के पास टॉम की तरह हावा को कंट्रोल करने की ताकत थी शिशिर की शक्ति जीन ग्रे से मिलती थी और विद्वत था साइकलोप्स का सस्ता वाला कौपी संजीव वस क्लियरली डॉक्टर चाल्स जेवियर और उन लोग के पास भी सेरीब्रो था जो की बहुत ही बुरे सीजी आई का निदर्शन था एक जेट भी था उनके पास और लास्ट में आकांशा की स्टोरी लाइन जो की एक्समेन में रोग के स्टोरी से पूरी मिलती थी 1999 का ममी याद है जिसमें ब्रेंडन फ्रेजर और रेचल विस्ट थी शक्तिमान का एक एपिसोड बेसीकली दा ममी का हेंगी वर्षन था और भी बहुत सारी चीजे थी शक्तिमान के सेक्ड में जो हमें अलग-अलग पॉप कल्चर की याद दिलाती है डॉक्टर जैकल का स्पेशिप स्टार वर्ष से इंस्पायर था स्टॉम टूपर्स भी थे शक्तिमान में स्टार वर्ष को कॉपी करने की जो उच्सा शक्तिमान ने दिखाए थी उसका जलक प्रकश पाता है जब महागूरू जी को हम देखते हैं लाइट सेबर के साथ और स्टार वर्ष की तरह दार्ट वेडर और ओबी वन के नव भी मेरा मतलब किलबिश और महागूरू में लाइट सेवर से तलवार बाजी भी दिखाए गए थी शक्तिमान में मिस्टर सबकर जो की अमिताब बच्चन का कॉपी कैट था उसे अंतरिश्क के रक्षक की तरह दिखाया गया था और इसका कैरेक्टर ग्रीन लैंटर के ऊपर आधर इत था I know आपको भी लग रहा है और कितने सारे लेजेंजरी कैरेक्टर का कतल करेंगे अगर चार साल के किसी बच्चे ने स्टार वर्स बनाई होती तो उसका स्टार वर्स शक्तिमान की तरह होता में इन ब्लैक को भी नहीं छोड़ा शक्तिमान के क्रेटेस ने कुछ एपिसोड में काले सूट में लोग गुल्डों के वेश में हमारा मनुरंजन करते थे कैटिमान किसको नहीं पसंद है बैक्टमैन की ओन और गल्फरेंट शक्तिमान में इस केरेक्टर को एक नया स्पिन मिला था बिल्ली के रूपने बिल्ली असलियत में बिल्ली बन जाती थी और यहाँ पर ही खतम नहीं होता उसका स्टोरी लास्ट में शक्तिमान ने उसको हराया था मंदिर में ले जाकर टॉय मैन का नाम ही नहीं बदला इन लोगों ने शक्तिमान का टॉय मैन DC के इस टॉय मैन से इंस्पायर्ट था जो कि सुपर मैन का विलेन था इलेक्टिक मैन भी DC के लाइव वेर का कॉपी था और बहुत ही बत्त सीजी आई का एक इनसान सूपर मैन विलेन पैरसाइट के उपर बेस था पहले कुछ एपिसोड में एक बहर उपया मिलता है हमको जो कि स्पाइडर मैन के विलेन कैमेलियन से काफी हद तक मिलता जुलता है और समापती मुझे लगता है मैंने सारी शक्तिमान के इंस्पिरेशन को कवर किया है अगर आप उन्हें इंस्पिरेशन मानते हो तो अगर आपको लगता है कि मुझसे कुछ छूट गया है तो कॉमें सेक्षन में बताना मत भूलना नॉस्टेल्जी भी कमाल की चीज है इस शो को अगर कोई पहली बात दिख रहा है तो उसे शायद लगता है कि इसके डायलोक्स चाइल्डिश है सीजी आई बेहुदा है और प्लॉट्स घटिया है लेकिन अगर आप मुझसे पूछे तो इन्हें देखकर मुझे एक ऐसे टाइम की याद आती है जब रविबार के दोपेर 12 बजे सब छोट छार के हम सीआ की टीवी के सामने एक घंटा बैठे रहते थे ते सिर्फ शक्तिमान देखने के लिए और इसी बात पे मुझे थोड़ा सा दुख भी हो रहा है इस वीडियो को बनाने के लिए सिर्फ थोड़ा सा वीडियो देखने के लिए शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए बेल आइकान दबाईए तक ही जब भी हम कोई नीज वीडियो डाले तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुच जाए और दोस्तों के साथ वीडियो शेयर करना मत भूले मुलाकाद हो की अगले वीडियो में